आप सभी अपने अपने स्थानों पर विराजमान हो जाईए हमारे विश्ष चाथिपी इस तत्रों के लिए हमारे बीच मंच पर पहुंच रहे हैं हमारे साथ श्री परिज बहारी लाल पुचेल हिपातेश ब Branसभा कि अत्यक्ष महुद्ये पहुंच चुके हैं हमारे साथ कलाकार शुप्रसिद्न कार近शई विक्रम बोक विघे शुप्रसिद ले कहमेदिएंशन शुपी विक्रम साथी कुपशह दिए हम उनका मंच पर हार्डिक्स फागत और अभिनंदन करते हैं आप सभी अपने अपने स्थान ग्रेंड करें आप और्डियन्स पे भी सभी अपना स्थान ग्रेंड करें आज के हमारे सत्रु का विश्ए लेजर्स ब्रेंग पॉलेवूद और क्रिकेट बहुत ही रोचक विश् और सत्र की शुरुआत हम हमेशा की तरह अपने मुक्याति थी हमारे विश्ए श्रतितियों के स्वागत अभिनंदन के साथ मैं अनुरोद करूंगी डॉक्टर विश्णा दी कराज सरसे श्री प्रेज मोह बिहारीलाल बुटेल हिमाचिल प्रदेश विथान सभा के माननिय अभिनंदन स्वागत करें तालियों की कड़गड़ाहट के साथ हम श्री प्रेज पिहारिलाल बुटेल जी का यहां अभिनंदन कर रहे हैं हर सत्र की शोभा बढ़ाते हैं हमारे विधान सभा अध्यक्ष जिसकी परंपरा भारती छात्र संसद ने डाली है हम स्वागत अभिनंदन करेंगे सुप्रसित पिल्मकार कलाका श्री विक्रम गोकले जी का भारती छात्र संसद के साइयों जग राहुल कराट जी के हाथों और आपकी तालियों के बीच आज के सत्र पर अपने विचार रखेंगे हमारे इस मंच पर विराजमान प्रसित लेका कमेडियन श्री विक्रम साथे जी अब उनका भी अभिनंदन करते हैं आपने उन्हें जरूर पढ़ा होगा देखा होगा बौद्वा स्वागत आपकी तालियों के बीच हारती छात्र संसद में आप सभी का स्वागत अभिनंदन आप अपने अपने स्थान प्रहिन करें तो मित्रों एक समय था जब हम घर ढूणने जाते थे तो हम क्या देखते थे हम देखते थे कि घर के पास कोई अस्पताल है कि नहीं घर के पास कोई पूजास्थान है कि नहीं हम देखते थे कि कोई अच्छा स्कूल घर के पास है कि नहीं लेकिन आज ऐसा नहीं है मित्रों आज जब हम घर ढूणने निकलते हैं तो हम क्या देखते हैं तब हम यह सोचते हैं कि हमारे घर के पास कोई मॉल है की नहीं कोई पिक्चर हॉल है की नहीं अक्सर यह देखा गया है टीवी जब हम खोलते हैं तो हम उस पर क्या देखते हैं हम देखते हैं क्रिकेट पर चर्चा धोनी के सन्यास लेने पर चर्चा उनके परिवार वालों पर चर्चा हम क्या देखते हैं बॉलिवुड में आज कल क्या चल रहा है किसका किस से चक्कर चल रहा है इन तमाम तरह की तड़केदार कहानियों में हम बहुत इंट्रेस्ट लेते हैं और राजनिती की जो चर्चाए ज्वलंत मुद्धों पर गंभीर चर्चा करें सोचें अपना वक्त दें बॉलिवुड पर बात करना क्रिकेट पर बात करना बुरा नहीं है लेकिन सवाल यह है कि जो देश से जुड़े हुए और एहम मुद्धे हैं उनकी हमन देखी क्यों करते हैं और आज यही हमारा वि लिजर आपके समक्ष प्रसुत कर रहे हैं इस सत्री की शुरू आपने राजनीती में होने का यह मतलब तो नहीं कि आपके पास कोई पद या पोजिशन हो और हां घर बैठे बैठे यह कहना बहुत आसान है कि आपके आसपास कुछ बदल नहीं सकता लिकिन अगर इस देश के आम आदमी ने राजनीती में पूरी तरह से योगदान देना शुरू नहीं किया तो वो दिन दूर नहीं जब इस देश की सत्ता गुंडे और मवालियों के हाथ में होगी सब्बी कहा पडाई छोड़ कर पॉलिटिक्स में मत गुसो गंदी है कुछ नहीं होगा मैं बोलता हूं क्यों ना गुसे गंदी है तो उसे साफ को ना करें कैसे कुछ नहीं हो क्या मैं गलत बोलता हूं है हमें कोई रोग सकता है क्या हम लड़ने के लिए तेयार है पॉलिटीक्स की डुल्दल में उतरने के लिए और आने वाले उप्चुनाओ में लड़ने के-स तो हमें टायार है चाहिए कि अंच चुनाओ उन्हें! सब्मानित विभूती जिनका सानिद्य हमें मिला है विशिष्ठ राज रितिग्ये हिमाचल प्रदेश विधान सभा के अध्यक्ष महोदे माननिये श्रीब्रेज बिहारीलाल बुटेल जी हमारे साथ हैं साधर आवंत्रित करते हैं माननिये श्रीब्रेज बिहारीलाल बुटे अगर तालियों की गड़गराहट के साथ हम स्वागत करेंगे इस मंच पर माननी बुटेल जी का इस पांच में भारतिये चाटर संस्थ में इस आयोजन में मुझे आने के लिए हर्श हो रहा है इस सब्सक्राइब में हमारे श्री विश्वनात कराजी जो के फांडर हैं M.I.T. के और श्री रावल कराजी जो के भारतिये चाटर संस्थ के संस्तापक है आपके सेकर्टरी श्री मंगेश कराजी जी हमारे बीच में श्री सभी यहां पर उपस्तित मेरे आदनिये मानुबाफ और यहां पर श्री जैन्त और श्री सिंकल की जिनने मुझे यहां पर आने के लिए प्रेज किया श्री जगदेले जी प्रोफेसर आईटी M.I.T. और आज मुझे जो विशे आयजकों ने यहां पर रखा है उसकी मैं स्राना करता हूं लेट्स ब्रिंग पॉलिटिक्स बीवोर बॉलिवोड एन क्रिकट मैं यह बना रोचिक और असा विशे है जिस पर हम प्रेजिस कर सकते हैं कि हमारे नौजवान हमारे युवा वर्क जो है तो आगे बढ़कर देश की सेवा और देश का काम करें बॉलिवोड और क्रिकट जो है बहुत इंपॉर्टन्ट है रोचिक खेल है मंदरंजन है लेकर राजनिती में मैं समझता हूं कि है राजनिती में जब युवा हमारे आएंगे तो हमारे राजनिती जो है वो एक सांव सुती राजनिती होगी और हमारे युवा जितने भी हैं भारतवर्च ए उनमें जोश है बिबेख है आपने देखा हुआ कि हमारे अजादी पहले हमारे युवाओं ने महत्भा गांडि जी जुएलाल नेयरो जी और सिजार पुटेल जी और अन्य या बड़े बड़े नेताओं के साथ संगर्ष किया और आज़ादी लाए और आज़ादी के ताथन साल के बाद भी हमारे युवक जो है वो वयुक रखते हैं लेकन व तो राइनीती से क्यों पीचे हट रहे हैं मैं समझता हूं कि क्रिकेट और बॉलीवूट जो है वो एक अच्छी जीस है उसको भी आगे बढ़ाना है लेकर राइनीती जो है हमारे देश के सभी लोगों के लिए फाइदामन्द है राइनीती को एक राइनीती एक फद्दती है पेले स्टैबलिष्ट एक प्रसेस है जिसके दोरा क्राशन क्या जाता है दुन्या में देश में राजे में और उस जासन से जो लोगों को आफच्छुक्टां के अन्फार उनकी जाफच्छगता है उनको पूरा करने में जो राइनीती के हैं वो फटेश की जों गोष्ष आज उस चीज के लिए हमें अच्छे लोगों को आ गया ना है आज हमें देखते हैं कि हमारे जो जितने भी पुराने हमारे नेता रहे हैं उन्होंने बड़े इमानदारी से अपने सब को नेचावर करके अपने एशवाराम गवा कर देश की सेवा की देश को अजाद करया और आज हमारे चातर जो है वो बर्शों बर्श राजनीती से पीचे हट रहे हैं उसका क्या कारण है उसका यही कारण है कि वो एक राजनीती को गंदगी और दलदल समिए आज बरस्थाचार और अंसाशन हींता जो है एक चैप्टर बन गया है जिसमें हमारा यूथ जो है करता है आज अगर आप सोचिए अच्छे आदमी हम लोग जितना भी काम कर रहे हैं लोगों के लिए सेवा का काम करें अपनी नौलर बढ़ने का काम करें आज देश में यूबकों ने आईटी में जो करके दिखाया है सारी दुनिया में दाग जमाई है और आज हम चाहते हैं क कर देश का भला करें बहुत स्कोप है काम करने के हम पीछे हरने से हम क्या जो गल्त आदमी आएंगे यह गल्त जो राजनितिक आएंगे उन से रूल होना चाहेंगे उन द्वरा प्रसाशित होना चाहेंगे अगर आप चाहते हैं कि अच्छी साफ सुत्री राजनिती हो तो आगे बढ़े तो हम से खते हैं कि कोई ऐसी बात हैं कि हमारे जूट जो है जिनमें विवेक है जोश है जैसे कि वह हमारे अजादी से पहले जोच खाते थे अब ही वो जोश को अपने साशन को अच्छा सुशाशन कर सकते हैं। आज हमारे जितने भी सिंगर्ष हुए हैं, ज्यूकों के हमारे देश में, उताना शाई है और कई और चिज़ों के बिर्द हुए हैं, ना कि किनी मुझ़ों पर, कोई मुझ़ ऐसे नहीं थे, हमारे जो सोशन हुआ हैं, अंग्रेजदों के टाइम पर, और बार के जो हमलवर ह अगर आप उदासिन हो जाएंगे तो गलत आजमें जो है वो राईनीती में आएंगे और आज भरस्टा चार अनसाशन हीन्ता अजब दिखन लुगता है मैं एक स्पीकर हूँ और स्पीकर के हैसिय से लोगों के गाले प्रसीन की कमाई जो है वो हमारे संसद में विधान सबाव में सदन में लोगों के ना करते हुए शोड़ श्राबे हो अला करके हम उनके गाड़े कमाई का एक नुक्सान कर दे हैं हमें चाहिए कि हम अनसाशन रखे और एक आपके जो पॉलिटिक्स है उसको सर्फ स्रक्षित रखे आगे देश की तरकी के लिए उसको लगाए हैं देश के जो हमारे संसादिंद हैं उनको हम अपने देश में रखे हमें अच्छा लगता है कि हम अन विवाओं को मौका दे जिनको सुशाशन करने का मौका मिले आप पीछे हटने की बात नहीं हैं हम जैसे हम जोस से पहले करते थे काम वैसे जोस अगर करेंगे तो देश का भला होगा देश में फिर से अच्छा सुशाशन आएगा आज मुझे दुख लगता है कि हमारे जितने भी प्रोगाम हैं उसमें प्रस्टाचार हमारे प्रस्टाचार लोग गुजगे हैं जिनका काम सिर्फ कुछ ऐसे लोग आए हैं जिनका काम प्रस्टाचार करना है और पैसा कमाना है ऐसे लोगों से साच्छित हो रहे हैं आप और आपको ये चाहिए कि जैसे घर में को या राजरता आजाए तो आप जो मुखिया है घर का उसको आगे बढ़कर उसका मकाबला करना पड़ता है ऐसे यह वहाँ से अकांचा रखी जाती है कि वह आगे बढ़कर देश को संभाले और देश को आगे बढ़ाएं और फिर से सुसाशन लाएं देश की गर्मा जो है जो हमारे फराने सदीयों से चली आ रही है फ्रिशिय मुन्वन से मुनियों से चली आ रही है हमारे जो मुले है और द freshly है तो मैं जाजा इसके बारे में नहीं कहूंगा लेकन यह मैं जरूर obsessed कि आप किरिकेट और बॉलिवूड के साथ साथ पॉलिटिक्स में भी पूरा भाग लें ताके जो सुसाशन हो सके कुसाशन ना हो प्रस्टा चार ना हो अंसाशन हींता ना हो आज हम पीछे जा रहे हैं हमारा देश जो है वो तरक्की के बजाए अबनती कर रहा है और उन मुल देखें मुझे ये कहते हुए बड़ा हर्श हो रहा है कि यहाँ पर जो योगदान जितना योगदान हमारे शरी विश्वनात कराज जी का है राल कराज जी का है यह बहुत सुरानिय है ऐसा महाल पैदा करना मुझे शिमला से यहाँ पर आने का मौका मिला आप लोग से सीख कर भी हूं और मुझे अपने असेमली में एक कावज रहीत असेमली को पहली असेमली भारत वर्ष की है जिसने हमने कंप्यूटराइज किया है और कंप्यूटराइज करके आज हम 6000 दिख्षों का उनको सेव कर रहे हैं हम अपने सरकार के लिए 18 क्रोर रुपया की बर्चत भी क मैं अपने कौपरटिश में भी सालेता था अपने कौलज्यों में हिस्सालेता था उनको अच्छी तरह से 440 करने में मढद करता था और आज हमारे कौपरिटीव हैकि इसको वायरीव बनाने के लिए हमारा योगदान है यह हम चाहते हैं कि हम लोग आगे जा रहे हैं हमारी उमर जो है बढ़ रही है लेकन यंग आदमी अगर आगे आएंगे तो देश का भला होगा यही मैं करना चाहता हूँ आपसे गुदारिश है और मैं चाहता हूँ कि हम सब मिलकर देश की गर्मा को जो हमारी कई वर्षों से हमारा संस्कृती और हमारा जो लैजा है हमारे समाज उसको भाल करने में आप मदर करें अगर आप पीछे हटेंगे कंप्यूटर की एज में जाएंगे आप वाट से पी करते रहेंगे या आपका मेसेज करते रहेंगे उसे कुछ बनने वाला नहीं है आपको राजनीती में आना पड़ेगा और राजनीती में आगे आकर लोगों के भले के लिए लोगों के जीवन के अवश्यता पूरा करने के लिए हम इस्तमाल करें मैं ज्यादा नहीं कहता हूं ताइम बहुत कम है लेकर यह फिर से मैं गुदार्श करता हूं कि आप यहां पर राजनीती में आगे आएं जो लोग सक्षम है और आगे आ सकते ह हैं और देश का भला कर सकते हैं तो मैं समता हूं कि यह जो फोरन बना है आपका यहां पर चाहत तक संसद यह एक बड़ी भरी एक्सपोजर है हमारे लिए लोगों के लिए जो दूर दूर से लोग आते हैं हमें प्रेज़ना मिलती है कि आप से कुछ सीखें और आपके मानने बुटेल जी बहुत बहुत शुक्रिया आपके विचारों के लिए तालियों के साथ हम एक बार फिर से आपका शुक्रिया करते हैं आप अपने समय निकाला हमारे लिए और अब वक्त है आदर्श युवा विधायक पुरसकार की खोशना करने का उन सक्रिये नौजव को जो की उर्जवान विचारों के साथ राजनिती कर रहे हैं अपने इलाके में विधायक हैं उनको उनको पुरस्क्रित करने का मैं आमंच पर आमंत्रित करूंगी राव इंदौर मध्यप्रदेश से भारतिये जनत्ता पार्टी के युवा विधायक श्री जितेंद्र पट वारे जी जिन्होंने राश्य सद्भावना के जो पैरोकार रहे हैं युवकों के विकास और उत्थान के लिए जो समर्पित रहे हैं तक्रिय राजनितिक के रहे हैं और माननीय अज्यक्ष बहुदे के हाथों आदर्श युवा विधायक वुरस्कार से सम्मानित किये जा रहे हैं आपकी तालियों की जरूर यहां फर्पूर तालियों की गड़गडाट चाहिए इन युगा विधायकों के होस्ता अवजाई के लिए मैं गुजारिश करूंगी आपसे तो शब्द कहें श्री जितेंद्र पट्वारीची कि सबसे पहले तो मैं इस्पिकर साथ ने थोड़ा कुछ ज्यादा समय लिया रहूल पीछे से तीन-चार बार हम लोगों को बता चुका था पर आप लोगों ने यहां पर इस मैंच पर मुझे बुलाया इसके लिए मैं पुरी चात्र संसत को धन्यवाद देता हूं उसकी टीम को आयोजग को सहयोजग को साथियों मैं भारती जनता पार्टी का नहीं कांग्रेस का विधायक हो थोड़ी से आप से तूपी हुई है माफी मांग ली हमने साथ कि दो मिनिट एक ही मिनिट है मेरे पास बोलने का मैंने अपने पूरे टाइमस में देखा है मैं आप लोगों से इतना अन्रोज जरूर करना चाहता हूं कि द्रड़ इक्षा शक्ति के साथ आनिश्टी के साथ अपने काम को इशु बेस करके हम आगे बढ़ेंगे तो सफलता आपके कदम चुमेगी और अगवर आप सफलता भी रही तो धेर आपके और हमारे बीच में होना चाहिए हम सब मिलकर देश के उत्थान के लिए धर्म बाद में हैं जाती बाद में नेशन पहले हैं इस बहुत को हम अपने आप में जगाएं और सब एक जुपता के साथ भा इस नाम को मैं आमंत्रित कर रही हूं यहां मंच पर जिन्होंने स्वास्थ पीमा योजना विद्वाओं विकलाओं और वरिष्ट नागरिकों की पेंशन योजना और तमाम चिक्षा और खेलकूत को बढ़ावा दिया जिनका लिए एक मिशन है मलेश्वरम बैंगलोर के कर रनाचक के विधायक घारती जनता पार्टी के प्रतिनिती डॉक्टर अश्वत नारायन अच्वत नारायन मलेश्वरम बैंगलोर करनाचका से पीज़पी के विधायक जिन्होंने अपने तमाँ रियासों से जीरो गार्वेज बेस्ट रिसाइकल समाज कल्यान शिक्षा और खेलकूत को अपने इलाके में बढ़ावा दिया आज युवा विधायक पुरस्कार से यहां सम्मानित किया जा रहा है हिमाचल प्रदेश की विधान सभा के अध्यक्ष महौद है मानिये बुटेल जी के हाथों आपकी तालियों के साथ हार्तिय चात्र संसत के मंच पर एक और युवा विधायक हमारे बीच मैं गुजारिश करूंगी कि आप दो शब्द कहें डॉक्टर अश्वत नाराएंची अट्यक्व लेकडी हम्हाईरख लुट सिर्फट लुट लाग्त कर्या I started my career in political arena as a student leader. From there, I scaled up to become the MLA in the state of Karnataka, representing Malaysian Constituency. What I am able to do in this Constituency, as an educated youngster, I empowered all my citizens and citizens of Bangalore through e-governance. Through e-governance, we were able to connect with all the citizens. Whatever revenue collection is happening in the city of Bangalore, or the expenditure in the city of Bangalore, by a click of button, all the citizens will know the entire status of the Bangalore city. The trust, all of us have been discussing about one issue, the trust factor. Getting the trust of the citizens is very important. The challenge I faced in my career in politics was the trust, the lack of trust in the people, about politicians. They are not willing to trust any politician. They think one and only reason he has come into politics only with selfish motive. He has come here to make money and live and just enjoy the power and have a good time here. To bring in the confidence and connect with the youth and educated crowd and building the confidence was the biggest challenge. In this journey, we are trying and making a sincere effort to get in all the educated people into politics. In my constituency, I brought in educated people into politics. I have made them corporators. Orthopedician is a corporator. Engineer is a corporator. Educated graduates are corporators. So we brought in all the educated people and we are still facing the challenge of getting the confidence and enforcement of law. We have been getting a lot of law into public demand but we are not able to enforce. Enforcement is very important and we are trying to get whatever law has been made, it should be enforced and the benefit should be passed on to the people. These are the small efforts. I thank the organizers for conducting the Indian Student Parliament and this is a wonderful initiative wherein we are connecting with the youngsters who are not interested in politics or political leaders. Today's topic is politics before Bollywood and cricket which I think it will be a long way getting the due credit or respect or the initiatives to get youngsters into politics. I wish the organizers all the success and all of us join together and see that the credibility of the political system is established and the democratic institution will be the real voice of the people. Thank all the organizers and the participants who have come here from various parts of the country. Thank you one and all. Thank you very much Dr. Ashwat Narayan and we hope that you have a mission in your life and have a great opportunity. We have a good opportunity to complete your work and you will all be together and do your work on the land and the people and we will be able to expand on your land. The world of the world of the world of the world is now the time for listening to the people and to know their thoughts and to know their thoughts on today's topic. And the first time in this program, our KUMARI S. Gopika, who comes from Tamil Nadu, we will do our work on today's topic. पर अपने विचार रखे एस गोपिका. Namaskar and good evening. I'd like to begin my speech with a quote by the famous German leader Mr. Bertolt Prescht. He said that the worst illiterate is the political illiterate. He hears nothing, sees nothing and knows nothing about political life. He doesn't realize that the cost of living, the price of rice, of flour, of wheat, everything is determined by political decisions. He doesn't realize that from his political non-participation comes the abandoned child, the robber and worst of all, corrupt official. My dear friends, this is the typical attitude of each one of us sitting here towards the politics of our country. Today, a man who ran a tea stall sits in the office of the Prime Minister of India. Our system has changed. Our politics has changed. But sadly, our mindset remains the same. But for our mindsets to change, my dear friends, we must first take an active interest in politics rather than obsess ourselves with Bollywood and cricket. We are very interested in knowing the details of a famous film star's sister's wedding or analyzing as to why exactly did Mahindra Singh Dhoni retire from test cricket. Our obsession has increased to such an extent that we refuse to see the stark reality that faces us. The Indian Premier League or should I call it the Cash Premier League, which all of us are a big fan of, does nothing but increase the stash of black money in the cupboards of the rich. We are electing actors and cricketers as MLAs and MPs without bothering even a moment to assess their credentials. The result, majority of them don't even reach the parliament and even if they do, are just mute spectators. So it's now time that we focus on something that affects our lives, our real lives. All of us criticize corruption, but ourselves are ready to take money and vote for candidates. This notion that corruption begins and ends with politicians has to change because we, the people, are also equally responsible and it's now time that we take up the responsibility. Progress is impossible without change and those who cannot change their minds cannot change anything. Only then can we see an interesting trend in today's politics. The rise of an aggressive and assertive politician. Dynastic politics is no longer the order of the day. The government is taking up every step to clean India in every sense, both by initiatives like the Swaj Bharat Abhyan as well as by trying to bring back the black money which is stashed in the cupboards of the rich. Our Indian legal system has also revolutionized politics. The Supreme Court in its landmark judgment in Lily Thomas versus Union of India has declared section 8 subclause 4 of the representation of People's Act as unconstitutional which means that every MLA and MP on prosecution has to immediately resign his seat. Today, every citizen can file a complaint of corruption under the Prevention of Corruption Act and no legislator is immune from prosecution. My dear friends, now it's time for us, the youth, to bring our exuberance and innovative ideas for the growth of the nation. Because at the end of the day, life is not just about the strength in sports or the beauty of Bollywood. It's about the power of politics that one must seek to understand. Jai Hind. S. G treasury S. Gopika S. Gopika S. Gopika S. Gopika B. S. Gopika S. Goping कर्ष राथी कि प्रातह काल की ठिटुरती ठंड में आधी नीद में खोया एक युवक दर्वाजे पर जाता है अखबार उठाता है पन्ने पल्टाता है और पहुच जाता है स्पोर्ट्स पेच पर जहां वह सुर्ख्या पढ़िया सुनिश्यत करता है कि टेस्ट माच हराकर दोनी साहब ने रिटायर्मेंट ले लिया जब क्रिकेट का अभ्यासकर महाशाय का मन भर जाता है तो वहां पहुच जाता है पेच थ्री पर जहां करीना कट्रीना और प्रियंका की अद्बुत तस्वीरे देखकर उसका मन हर्शाता है लल्चाता है और इस देश का युवा के पहुचती है उसकी अभिव्यक्ति मैं उतकर्श राठी आज के विशय के रूप में करने जा रहा हूं लेट उस ब्रिंग पॉलिटिक्स अबाव बॉलिवोड एंड क्रिकेट मंच पर बेटे सभी महानुभावों को नमस्कार व्यक्त करते हुए मैं कहना चाहूंगा कि आज इस देश में नेताओं की स्तिती कुछ ऐसी है कि अच्छे सच्चे और दुरुड नेताओं का अभाव है और इस लाचारी पर मैं सिर्फ इतना कह पाता हूँ कहां गया गांधी कहां शास्त्रीक हो गया कहां गई इंदिरा कहां नहरू सो गया अरे हमें नहीं भाशन विक्रेता चाहिए हमें तो सुभाश जैसा नेता चाहिए हमें तो सुभाश जैसा नेता चाहिए और दोस्तो मुझे क्या लगता है कि आज हम सभी चाहते हैं कि भगत सिंग और चंदरशेखर आजाद पैदा हो लेकिन खुद के नहीं पड़ोसी के घर पे क्योंकि हमारे लाड़लों को तो हम रोहित शर्मा और रिथिक रौशन बनाना चाहते हैं यहां आज आज राजनीती की काली अंधहिरी रातों से डरकर हम बॉलिवर्वर्ट और क्रिकेट की खोकली चकाचोंद में अपने ठिका ने ढूंदते हैं में यह बार-बार यह बात भूल जाते हैं कि हर काली अंधहिरी रात के बाद सुनहरा सूरश तो को भण गता है मकर जो मनुरंजन के व्यंजन हम घव ओस्ट फूड की तरह हमारे मुख कोँबा रहे हैं पर अंदर जाकर इस दिल को चोट पहुंचा रहे हैं इस दिल को चोट पहुचा रहे हैं मैं कहना चाहूंगा कि यही मनोरंजन हैं जिसकी मादकता में चूर होकर हम राजनीती को गाली दे रहे हैं उसे गंदी नाली कह रहे हैं और हमारे देश के कुछ नेता भी है जो इसे सार्थक बनाने में जुटे हैं करप्शन और गुंडा राज का ऐसा चलन चला बैठे हैं कि आज की जनता राजनीती से डरती है उससे नफरत करती है और जिम्मेदार मैं हो आप है यहां बैटा हर एक व्यक्ति है क्योंकि हमने सवाल पूछना ही छोड़ दिया सवाल नेताओं से उनके काम पर उनके फैसलों पर उनके नियत पर और सबसे महत्वपूर्ण सवाल उनके इमान पर हम बस एक फरिष्टे की आस में बैठे हैं कि कोई एक मोदी आएगा स्वच्छता अभियान चलाएगा और इस देश को साफ करेगा लेकिन आप मुझे बताइए जब तक हर एक आम आदमी जाडू उठाकर इस देश की गंदगी साफ नहीं करेगा क्या राजनेतिक सड़के साफ हो सकती है क्या यह देश दूशित प्रदूश जो PVR और आइनोक्स की लाइन में जब लग जाते हैं तो पिक्चर को सूपर हेड बना देते हैं जब सुबरता रोय स्टेडियम के बाहर जाते हैं तो मैच में जान फूख देते हैं और अगर किसी किसी क्यारक्टर से बुरा मान जाए तो उसके सितारे सिधा फर्ष पर ला सकते यह सवाल है भारत 2020 का स्वपना हम ही पूरा करेंगे यहां बैटा हर इंसान पूरा करेगा अंत में बस इतना ही कहना चाहूंगा हम सब छोटे-छोटे जुगनु है तो आओ अपनी रोशनी एकत्रित करे और सूरज की किरन की भाती भारती राजनीती के उन्नती मार्क चमके दमके और इसे आगे बढ़ाए और साथ ही साथ अगर कोई रोडा इस रहा में आ जाए तो भगवान महेश के जैसे अपना तीसरा नयन खोल उस रोड़े को भस्म कर दे मैं अपनी स्वरचित पंग्तियां कुछ स्वरचित पंग्तियां आपके सामने प्रस्तुत कर आ सियासी खेवनहार अब हर जन बन जाए सियासी के भानहार धन्यवाद जैःंध जैभारत बहुत बहुत धन्यवाद उतकरश जब तक आपके जैसे युवा रहेंगे इस देश को हम वो बना सकते हैं जो वाकर ही प्रेस को पोना चाहिए अभिनंद्द आपका भारतिये छात प्रेस अंसर्थे इस मंच पर आप मैं आवंसित कर रही हूं पुने की खट्रा एश्वर्या सागडे को किवाएं और आज के विशे पर अपने विचार रखें SP College पुने की एश्वर्या सागडे respect that dignitries and my dear friends good afternoon I'm mechwarya back to basic wrotey kapan our macon 33% is it a real tool for women empowerment cast is the impairing or repairing Indian democracy after 67 years of independence we are still fighting with these basic questions because of an awareness of politics. Subject is, let us bring politics before Bollywood and cricket. As Indian, we are very emotional in concern with Bollywood and cricket. My friends, it is time to take politics ahead. Let me clear first of all, I have nothing new to say about cricket and Bollywood that you don't know. We have given our consent, our legitimacy to political phenomena. We are the society, not cricket and Bollywood. Politics is a social science. As a citizen of India, having voter ID, I think, I should vote in elections, but still I cannot do more than that. There are the MPs and MLAs who run the Indian politics. And as a student of political science, I think, politics is a yadnya, yadnya to the people, of the people, by the people. You just need to add pure and sacred things in this yadnya so it becomes full of flames of glory. It is our prime and primary duty. And then I realize I am the one who can change it. We are the one who can change it. Friends, for this, you don't need to be a student of political science. All what you need is a vision. Vision, this is a rational. Political issues are not only associated with the government or the state, but also with society. We are unaware about the connection between society and politics. And this is a tragedy. And because of this, destructive forces are growing and becoming more potent. Day by day, we are getting divided. For example, ideologically, we are secular. Having different religion is a part of a diversity, but it is made as a major reason of discrimination. My friends, our constitution doesn't begin with we, the Hindus of India, or we, the Muslim Sikhis of India, but it begins with we, the people of India, whether we are from northern part of India or from southern part of India. Out of many, we are truly one. We are the agents of change, of our time. The subject is not that easy. Let us just put politics before cricket and Bollywood. No. There is an optimism hidden in it. There is a responsibility hidden in it. Responsibility that we must put on our shoulders. In our democratic polity, we are the kings and queens. Let us hold the throne of our country as a citizen king or citizen queen. Let us not, politics, become a game of a scandal, but a platform of patriotism. We must not tolerate the politics of anything else. Kuch bich alega. There may be corruption in politics, but it can overcome by decent men and women who honor holy Indian principles. After all, India is not the just sum of alphabets or not the huge piece of a landmark. It is the name of a culture. It is the name of a tradition. It is the name of a heritage. It is the name of a diversity. And simultaneously, it is the name of a unity. It is the name of a feeling, Indians. That is why we are first, nation first, politics first. If it happens, once again with a new meaning, we'll be able to say, yes, we have made first with a destiny. Thank you. अपने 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 जोश को हम सब शेयर करते हैं. MIT SOG के स्टूडिन्ट 36 गड़ से आते हैं. शान्तनू गर्ग. तल्वारों की धारों पर इतिहास हमारा चलता है. तल्वारों की धारों पर इतिहास हमारा चलता है. जिस और जवानी चलती है उस और जमाना चलता है मित्रों जब मैं यहां आया तो मुझे बड़ी खुशी हुई यह देखके कि देश का इतना बड़ा युवा तपका भारत की राजनीती की दोबात करने के लिए मेरे साथ यहां मौजूद है चत्रपती सिवाजी महराज की इस धर्ती से अभिनंदन करता हूँ मैं आप सभी का जिनोंने भारतिय चात्र संसत को इतना महत्व दिया मित्रों हम भारत पाकिस्तान का मैस देखते हैं हर सुक्रवार को सलमान और सारुक की मूवी जाते हैं लेकिन फिर क्यूं लोगसभा और राजसभा टीवी नहीं देखते राजनीती को कीचड़ बताते हैं गंदा बताते हैं और उससे दूर भागते हैं ऐसा क्या है दोस्तों कि बॉलिवूड और क्रिकेट तो हमारे दील और दिमाग में छाया रहता है लेकिन बॉलिवूड एक जोपड़ी में पड़ा है राजनीती आज एक जोपड़ी में करते हैं यहां बेटे सभी लोगों को पता होगा थ्ट इन्त टंदूलकर जी ने कितने रन बनाए है कितने सेंचुरिया बनाई लेकिन किसी को पता है सांस्द निदी會ं सांसद होने के नाते कितना काम किया रेखा जी के काने तो हमारे मूह में होते हैं लेकिन लोग तंत्र के मंदिर में कितने बार उन्होंने कदम रखा ये साथ किसी को नहीं पता होगा वेक्तिकर टिपनी करना मेरा मकसद नहीं है बिल्कुल भी नहीं मेरा मकसद आपको जागरूत करना है सिर्फ और दुख सिवाराथ भर का रहता है ए एक कुछन रूपयों का होता है लेकिन इस धेस का लोकतंतर अगर फ्लाफ हो गया तो इसके कीमत कोई निचूँका पाईगा कोई भी नहीं और अगर इस देश का लोकतंत्रा हार गया तो हार जाएगी उस गांधी जी की महनत और नेजाजी सुभास्चंद्र बोस्ट की महनत जिन्होंने अपने खुन पसीने से इस देश की आजादी को सीचा था और आज मुझे अटल जी की एक बात याद आती है उन्होंने से कहा था पाटिया आएंगी और जाएंगी सरकारे बनेंगी गिरेंगी लेकिन इस देश सा लोकतंत्रा बना रहेगा और यहीं लोकतंत्र है जिसकी वज़़े से आप और हम आज यहां बैठे है विवे का नंद जी ने हमें एक नई सोच दी एक नया नजरिया दिया तो दो पहुंचारा है नहीं चाहिए दोस्तों हमें नहीं चाहिए वो कोहिनूर नहीं कि चाहिए वो सोने की चिडिया जो अंग्रेज जुडा की ले गए मुझे तो चाहिए इस देश का युवा коммент यो खुद्बखों एक सोने का सेर बन के यहां पतियार बैठा है और दोस्तों जब 36 गड़ के कासावेल जैसे एक गाउं से आके यहां लड़का बोल सकता है तो मेरा मानना यहां बैटे सभी लोगों में मुझसे ज़्यादा काबिलियत है और देश को उस मुकाम में पहुचाने की हिम्मत है और दोस्तों जिस दिन मेरे देश से सिनमा घर से पोलिंग बूत फे भीड चली गई समझ लेना यह देश विसोगुरू बनने की राह पे निकल पड़ा लेहरों दोस्तों लेहरों से डर के नौका कभी पार नहीं होती लेहरों से डर के नौका कभी पार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती राजनीती को गंदा बता कर राजनीती को गंदा बता कर देश की कभी तरक्षी नहीं होती और देश का युवा राजनीती पे उतर आए तो इस्ते कोई अच्छी चीज नहीं होती इस्ते कोई अच्छी चीज नहीं होती मैं आवान करता हूँ या बैटे सभी लोगों को मेरे साथ एक बार भारत माता की जैकार लगाए और बता दे दिल ने में बैटे 543 सांसदों को कि अब इस देश का युवा नहीं रुकेगा इस देश का युवा नहीं जुकेगा और भारत की परिभासा बदल के रहेगा भारत की राजनीती बदल के रहेगा एक बार नाल लगाए दुस्तों मेरे साथ भारत माता की भारत माता की जैहिं बहुत बहुत अन्यवाज शांतनुगर्व आपने अपनी बाद रखी और बड़े दमदार तरीके से रखी आपका अभी नंदर नहाँ हमारे भारतिय चात्रे संस के मंच पर राहुलकराच जी के हाथ हो और आपकी दमदार तालियों के बीच लोग के तंत्र है इसकी करिमा इसका रक्षन थे हमारा आज को हमारा ट्रॉपिक है इस पर हमारे मुख्य वक्ता के पास चलते हैं हमारे साथ मंच पर विराजमान एक लेखक व्यंगकार जिनोंने खेलों पर और खास तोर पर क्रिकेट पर बड़ी विशेश के पणिया की हैं अपने अलग चुटीले अंदाज में की हैं रसिद लेखक कमेडियन श्री विक्रम साथे जिनकी पुस्तक बहुत चर्चा में रही है आपकी पुस्तक विक्रम साथे जी की हमारे बीच मौझूद हैं श्री विक्रम साथे को आज के विशह पर अपने विचार रखने के लिए जोड़दार तालियों के बीच विक्रम साथे Thank you very much for the loudest round of applause I have ever received in my life. This was a taunt to you. Come on. Many of you, yes I made my debut just like the video film said in extra innings in 2003. None of you noticed me because of Mandira Bedi. But I don't feel too bad about it. Bishan Singh Bedi took 16 years and 266 wickets but could not achieve 1% of what Mandira Bedi did. But I believe in society, Mandira Bedi, Bishan Singh Bedi, all of us should exist. So I do believe that this topic of politics before or after Bollywood and cricket is something I contest. It should be politics along with Bollywood cricket. Because India is not about, if you want to come first, it is not at the expense of this person. You have to come first with all of us put together. And that is something India needs to realize. But before I come to the main topic of this discussion, let me tell you a little bit. I have had the opportunity to tour 10 years along with the Indian cricket team. And on the contrary, I learned from cricket. I learned from Sachin Tendulkar. I always said in my book, I have mentioned Sachin Tendulkar destroyed my life because my generation got completely destroyed because 16 years became a benchmark of success. I remember scoring 74 runs the same day Sachin scored 324. My mother didn't even congratulate me. And I don't blame her because my 74 against his 324 looked like Maninder Singh's batting contribution to Indian cricket. But that's what, Sachin was obsession in India. The media covered every organ and injury of Tendulkar's body. There are certain injuries Tendulkar found out because of the media. But the impact of Sachin Tendulkar is what I am talking about. He actually gave India a reason because I have seen maybe 50 of Sachin Tendulkar's 100th life. In Sydney, when 60,000 people give a standing ovation to Sachin Tendulkar, as an Indian, I have felt, I get goose pimples even today because he gave us pride. And here, Sachin Tendulkar, the Maharashtrian fight, he said that he said that one thing in Marathit is that one thing in the stadium is that Bangladesh versus Kenya match is Sachin Sachin. That is the power. So did I learn anything from Sachin? I learned a lot. Did I learn from the fact that India got respect outside of the country? Yes, it did. So should we have Sachin Tendulkar in discussions like this? 100% we should have. Virenda Sehwag, when I met him, I think the last time Sehwag moved his feet, he was two and a half. But by not moving his feet, he has done more for Indian cricket moving their entire bodies. And Sehwag told us one thing, that Hindi is okay to speak. He gave Hindi pride. I remember Ravi Shastri, you know, doing a complicated, he asked technical questions to Sehwag in English. So Ravi said, well, Sehwag, the ball was coming on to the back, not much grass on it, whatever little grass, whatever little grass is basically dead grass rolled on to keep the wicket together. What was your strategy? What was Sehwag's answer? Should I use the cordless mic? Can you hear me nicely? Yeah, I'm more comfortable as a performer. So Sehwag, in a way, was very interesting. And today I'm happy that Virat Kohli is giving it back to the Australians because India needs to tell people that we are not going to take it lying down. And I remember once Mitchell Johnson was sledging to Sehwag, when he said something in Australian accent, Sehwag did this. At one point I wanted to tell Mitchell Johnson, don't sledge to Sehwag because the decision to hit the ball and a six has been taken a week before. It does not matter. But that is the new India which I saw in the last 10 years, which I talked about in my book, that India became big. And cricket and performing arts is a representation. And I will come to the fact that why politics should be before cricket. And I'm also telling you that politics is before Bollywood and cricket. Little later. MS Dhoni, we talked about MS Dhoni. Nostradamus predicted a man from the prehistoric ages will come and save India. I think that's Dhoni. Because the first piece of news I read about Dhoni was Dhoni consumes four liters of milk per day. That day itself I knew something big was happening. Because after Lord Ganesha, nobody had consumed so much of milk and got so much of publicity for it. Jokes apart, what I learned from traveling with cricketers across the world was one key thing. Sachin Tendulkar told me in an interview. He said, Vikram, a good team is one where we look after the people and it's a happy squad. When the players are happy, we win matches abroad. What was he saying? He was saying that governance is very important in cricket. And what is politics? It is governance with the ultimate objective of making people happy. So in a sense, cricket can be played well only if you have good governance. They are not different from each other. And that is what. It's not just because you want somebody to be successful in politics, you don't need to get Mahendra Singh Dhoni down. Let's all get this person up. And that is all what political students need to do. And I have seen this all across the world. Today, cricket is a great example because in a way it communicates popular culture. I know, you know, unfortunately, I believe that politics is not coming first right now because of our education system. I don't know why we studied what we studied all our life. I am still looking for theta. Who is theta and why did he destroy our lives? Prignometry destroyed more Indian kids than Michael Jackson did to kids. And, you know, and if sine theta, cos theta, who are these people? And if sine square theta plus cos square theta is equal to one, why make such a big deal about it? If it was one billion, it was fine. Because we were never told why we are studying what we are studying. Never. English grammar. English grammar today is irrelevant. Because even if your past is perfect, your future still could be tense. And they taught us simple sentence, compound sentence, complex sentence. I understood the meaning of this when I got my girlfriend. When she said, I want to go shopping, simple sentence. When she said, I want to go shopping and you need to come with me, compound sentence. When she said, I want to go shopping and you need to come with me, along with your credit card, complex sentence. I wish somebody had told me this. And shopping is an activity which the male brain will not understand. This is addressed to all the girls in the audience. What is the high you are getting? I have no idea. What is it? So I go with my girlfriend and I am trying to react in clothes I have no idea about. Oh, you like this, no? Oh, yeah, let's go. Oh, you want to go? That's why you are saying it. So it's a hostage-like situation for two hours. Complete hostage-like situation. And that is why I am convinced that women's clothes and terrorist organization both are called outfits. The point, larger point I am trying to make is education should be functional to tell us why we are doing what we are doing. The best example as compared to this topic that we are talking. We learned history in school, history was 80%, civics was 20%. You remember? We scored 35% in history and did not study civics. You remember that? Civics is a subject of rights and duties of citizenship. And we did not study that subject. We studied history and we left civics. If the future of India has to be safe, it has to be 80% civics and 20% history. And that is exactly the point I am trying to make is politics was never given importance in the education system. Politics is not about trigonometry and grammar. Education is not about trigonometry and grammar. Education is about becoming better citizens, governance, understanding what people need. So why are we studying subjects which could be learned on a parallel platform? We should be learning civics as the main subject in school. And that is very important. And therefore, if politics has to come before Bollywood and cricket, it has to be integral part of our education system. Only then will people, like today, if you want, suppose there is a mother who wants her daughter to become something. When will she want her daughter to become Mamata Banerji instead of Rani Mukherjee? It's only when Mamata Banerji becomes an icon at a fundamental level. Yesterday, Nitin Gargari said something very interesting. He said the grassroot worker is actually the happiest worker in politics. He should become the icon. We have to make heroes of our politicians because how much ever we say, how much ever we do, unless the mother wants the child to become a politician, it will never happen. And that is our responsibility, all of your responsibility, to become heroes in this small level political work that you take. And only when you become heroes, there will be a revolution of sorts where everybody would want to become politicians. It is not about A versus B. It is about doing your job the best. That is very, very important. The other thing about the new government, which I like, is the fact that our focus. You know what? Why will we want to become politicians when we get pride, just like our heroes? Whenever we travel abroad, the only thing they talk about pride in India is the population of India. And you don't need to have a great cricket star and the great Bollywood star to become, you know, become proud of our country. If you go to Singapore, Singapore does not have an Olympic gold medal or they might have one or two. Singapore does not have a great popular culture. But everybody who goes to Singapore will come back and say that they are great roads. So, infrastructure and manufacturing is something that we need to imbibe. I found out in my Pune trip last time that 50% of Ganpati's made in Pune were made in China. If you can't make your own God, how will you prosper? Every time you are doing Ganpati Bappa Moria, the blessings are going to Li Jingping in China. So, somewhere we've got to understand that we've got to make our own stuff to be proud of. And that can happen only if political will is there. And therefore, politicians and political students need to understand that Bollywood and cricket is optional. The road where you are driving is not optional. That is something that you are going to do and that only political students can come through. So, there is no discussion. Politics is fraught. First, infrastructure. Cricket and Bollywood survive only because somewhere their infrastructure got good. Infrastructure is again governance. Today, a one kilometer drive in Mumbai can displace your body parts. They did a bypass in Lilawati when they opened the heart, they found a kidney there. And the gaming industry will never do well in India because driving in India is like a live video game. Anybody can come from anywhere. And the cop is like the villain in the video game. He comes exactly from the opposite direction. I got caught in Gurgaon once the driver looked outside, the cop looked inside and asked the driver, Aapnei signal ni dekha? Driver looked at him and said, signal diggya, aapnei dikha bas. So, we need to find pride in the stuff that we are doing and that can happen only if politics comes first, only then things will go well. So, in a sense, if you look at the moral of the story is that politics is about people, politics is about what we do in our life and therefore there is no discussion on whether it comes first. It automatically comes first, but let's take the entire world with us and then actually go ahead together. I don't know, how much time do I have? Five more minutes? So, we have done the gyan. If you want any requests with me as a stand-up comedian, I want to entertain because I believe entertainment is the only way to communicate. So, requests, raise your arm and tell me whom do you want me to imitate. Yes? Mahindra Singh Dhoni, I'll have to go back and I'll actually show you. When Mahindra Singh Dhoni comes into bat, you get an impression Entaya Jharkhand is coming into bat. Here's MS Dhoni. That's the time to clap for MS Dhoni. Come on, two more requests. Yes, this side. Sachin, okay. You'll all buy my book? You'll all tweet that I'm a great guy? Okay. So, I started my career by doing a Sachin Tendulkar imitation because I believe, I remember I was at the Sydney cricket ground where 2007 Sachin scored a 200. The entire group at the Sydney cricket ground woke up and said to the greatest batsman in the world, India is Tendulkar. Tendulkar is in India and Australia respects India because you've got a great champion. And that time you switched on the TV sets, Tony Gregg went completely mad. Well, it's all happening here. This is a wonderful atmosphere. Sachin Tendulkar's on fire. He smashed them all over the plies. What a ply. Cut to Sachin Tendulkar. And the nation stopped. And with due respect to a dear friend, Sachin, this is something which changed how India listened to television. So, Sachin Tendulkar, the ply, comfort, level is of vital importance. These one-day matches, I think you played some quality cricket. Yeah, I thought most definitely, I thought the wicket was great. At the end of the day, what matters is that we play well as a team. And I thought we played better cricket than them. Give it up for the greatest batsman of our time, Tendulkar. Last request for this side. You want... Virat Kohli? Virat Kohli? Yuvraj Singh? Okay, mixture of both. Yuvraj Singh is... How many Punjabis in the audience? Punjabis are naturally aggressive. Even if you touch them, four hormones will fall off. So, when Yuvie comes into bat, he battled cancer. He's a very dear friend and he actually told me mental preparation is what actually takes you over and the disease also stops affecting you. So, when Yuvie comes into bat, you get an impression that he'll beat the bowler rather than the ball. Many times he doesn't have a chewing gum in his mouth. Thank you very much. You've been a fabulous audience. Thank you, Rahul Ji, for calling me. It's been an absolute pleasure. And please take a oath. It is nobody against anybody. You are the future of India. Thank you very much. This is Vikram Sathe signing off. Thank you very much, Vikram Ji. Thank you very much. Bought-bought-bought-shukriya. यह सिर्फ भारतिये चाद्रे संसर्ट के मंच पर ही हो सकता है. बहुत-bought धन्यवाद. और अब एक और महमान, हमारे विशिष्ट महमान, जोकि एक सशक्त आभिनेता, आप सब जानते हैं, भारतिये फिल्मों में, रंगमंच पर, जिनका नाम ही काफी है, और वो भी विक्रम है. विक्रम गोखले जी, आमंसित कर रहे हैं माननिये विक्रम गोखले जी को. तालियों के साथ, जबर्दस तालियों के साथ. मंच पर उपस्तित सभी महानुबा, और कल के भारत की सारी उमीदे आशाएं जो मेरे सामने बैठी हैं, वो. मैं बॉलिवूड और क्रिकेट के बारे में ज्यादा नहीं बोलूंगा, या शायद नहीं भी बोलूंगा, क्योंकि जो बोलना था, वो दूसरे विक्रम ने बहुत अच्छी दरासे किया, उसके लिए बहुत जोरदार तालिया चाहिए, और उसी के साथ-साथ आप लोगों में से ही, जो तीन-चार बच्चे यहां आके, बड़ी इंस्पारिंग स्पीच देके गए हैं, वो सारे उमीद वार, गोपी का, गोपी का के लिए हम तालिया बजाएंगे, जरूर बजाएंगे, बहुत ही, बहुत ही, उमीद हैं, उसके बाद, यह है उतकर्श, उसके लिए तालिया चाहता हूँ, फिर आईश्वर जा है, एस्पी कालेज की, यह सारे लोग इतनी स्पूर्टी देकर चले गए हैं, तीन तीन चार चाहर मिनिट उन्होंने आप से बात की, गुपते गुपते की, और रॉंटे खड़े कर दिये, यही तो एक कारण है जिसके लिए, आज के इस नियोते का मैंने स्वीकार किया, डॉक्टर विशनार करार साथ, डॉक्टर राहूल करारा साथ, दॉक्टर मंगेश करार, अपते साहब, इन सभी लोगों ने, इतने बड़े बड़े लोगों के साथ यहां मुझे आने का, और यहां उनके साथ बैठने का, गुप्तव करने का, उसके बाद आप सभी बच्चों से कुछ मिंटो के लिए बात करने का मौका दिया, इसलिए मैं यह सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्र गजार हूँ, ऐसा हमेशा होता है कि जब ऐसे बहुत लोगों के सामने बोलने का म मराठी, हिंदी, इंगलिश, हम मराठी में भाग करें, इसलिए हम यहां नहीं आए हैं, हमें यह हमेशा के लिए बच्चों भूलना चाहिए, कि मैं मराठी, तू गुजराती, तू मारवाडी, तू सिक्ख, यह नहीं होना चाहिए, इसी को मैं मन की स्वच्छदा कहूंगा, यह शत्रत पैदा करता है, अंदर की जो दीवा रहे हैं, उसमें ही यह शत्रत पैदा करता है, आपके जानकारे लिए बताना चाहूंगा, पिछले कुछ मेहन पहले, मैंने एबी पी न्यूज माजा पे सिंगासन नाम की एक सिरीज मैंने आपके लिए दे दी थी, I was the anchor person, और वो करते वक्त मुझे एक बात का हैसास हुआ, कि जिस चीज के लिए मैं अंदर ही और कभी-कभी टेलिवुजन पे भी प्रिंट मीडिया के सामने भी यह मैं करता रहा, कि नहिरू ने, बंडित जवालाल नहिरू साहब ने, हमारे देश का सत्यानाश किया, भाशावार परांत रचना करके सत्यानाश किया, यह मैं कहता रहा, लेकिन वो मेरी गलती थी, और मैंने वो भी स्विकार कर लिया, जाहिद कि मैं गलत हूँ, पंडित जवालाल नेरू वास डेडली अगेंस्ट अप दिस डिविजन, इट व देनी हमें हमारी बंबई चाहिए, हमें हमारा महानाश्टा चाहिए, हमें गुजराच चाहिए, हमें वो चाहिए, हमें वो Mr. Nehru was the first person, same case with Valdabhai Patay, इन दोनों ने पूरी भारत की जरता को बताने की कोशिश की, कि जिस हालात में आज तक हम रहें हैं, इसको तोड़ना है, बदलना है, हम सभी एक, रहेंगे, एक होंगे, ये बता बता के, नेरु साब और पटल साब ठक गए, यहां तक कि कश्मीर के राजा हरी सिंग, जब पाकिस्तान, अपने गुंडों को, महवाली लोगों को, उस जमाने के, इनकी फाज लेके, कश्मीर तक आ रहा था, और कुछ चंद घंटों के बाद, कश्मीर ये पाकिस्तान में चला जाता, उस वक्त तक, ये हरी सिंग सहाब जो हिंदू थे, खुद को हिंदू कहलवाते थे, ये राजी नहीं थे के हम हिंदुस्तान में रहें, हिंदुस्तान में आएं, Lord Mountbatten ने मने जाकर कहा, कि if you want the help of India, the then Hindustan, if you want to have the help of India, the help, the military help, then you have to sign this document first. If you do not sign, I will not allow and I will not interfere in the mental process of Mr. Patel and Mr. Nehra. Finally, when Harish Singh realized that within 24 hours, if Indian government is not sending the military assistance, he was to commit suicide. This is the history of our freedom. किस तरह से नेरू, गंधी, सर्दार वनलब भाई पटेल, इन लोगों ने किस तरह से ये freedom को, जिसकी वज़े से आज हम ये कह सकते हैं, बाग कर सकते हैं, वो freedom कैसे आया, कौन सी हालात में आया, और वो लाते लाते, हमारे ही लोगों ने, हमारे ही उन जमाने के नेताओं को कितनी तकलीव दी, इसका दर्शन उस सिंगासन में होता है, मुझे जब एहसास हुआ तब मैंने जाहिर मुआफिच मांगी, मेडिया से, आज मैं खुश हूँ कि आज सभी तरह के, सभी जितने सारे, political parties के कुछ नेता हैं, सभी, मैं उनसे यह कहता हूँ कि कोई भी political party, absolute clean नहीं होती है, कोई भी political leader, absolute dirty नहीं होता है, absolute black नहीं होता है, वैसे तो हम भी, कोई भी, मौफ, मौफ के चुछ नहीं, तो हमें यह देखना है, कि इंसान किस चीज का किस मिट्टी के बना है, थोड़ी सी सफेद और थोड़ी सी काल, यह कुद्रत का नियम है, हमें यह देखना है, कि जिस तरह का, शिक्षन, शिक्षा हम लेते हैं, उस शिक्षा से, यह जो काला पन है, हमारी जो मिट्टी है, यह काला पन जो है, काला रंग है, उसे हम किस तरह से, आइस्ता आइस्ता कम करेंगे, और सफेद जो है, उसको कैसा बढ़ाई है, उसी शिक्षा को, कुछ अर्थ प्राप्त होता है, वैसे अभी बात निकली है, तो जिन्हों ने, पूरे भारत में, ना कि सिर्फ पूरे भारत में, पूरी दुनिया में, जिनका नाम सुनकर लोग, बड़े खुश होते हैं, वो मिस्टर अमिताब बच्चन के बारे में, मैं एक किस्ता बता जाओं, क्योंकि साथ में काम कर चुके हैं, और पिछले 40 साल से हमारी दोस्ती है, उनका जब सालगे रहा हूं, उनकी होती है, बड़े तो, हर साल को मैं फोन करता हूं, लेकिन सिर्फ फोन ही करता हूं, मैं मिलने के लिए नहीं जाता हूं, जब भी, मिस्टर बच्चन कहीं शूटिंग कर रहे हैं, तो कभी भी, मैं अपने आप को उनके सामने लाने की, उनके उनकी नजरों को मैं दिख पढ़ूं, ये कोशिच मैंने 40 साल में नहीं की, और इसलिए वो आदमी मेरी इज़द करता है, बहुत इज़द करता है, एक दिन ऐसा हुआ, एक साल ऐसा हुआ कि मैंने उनको फोन किया, तो उनके सेक्रेटर ने मुझ से कहा कि सर आप रुकिये, मैं अभी जुक को बुला था हूं, मैंने कर नहीं, आप उन्हें मत बुलाए, इसलिए कि आज हजारों लोगों के पून आएंगे, वहां सिर्फ आपके जो एक ठाक्टिस है, उस तरह से आप वहां लिख ही है कि विक्रम गुखले के पून आया था, आपको विश्क करने के लिए, बस बदट सॉर, जो आपको पून आपको विश्क करने के लिए, और वहांगे, बलब लिख रम जी आप वेरी सॉरी में कल फॉन पहले यहापने बंकिया, मैंने कहा अभी जी आपके मेरी दोस्ती 1968-69 से है वो दुनिया को दिखाने के लिए नहीं है यह हमारी आपकी दोनों के बीच की बात है इसलिए मैंने इनसे ही कहा आपके सेक्रेटरी साहब को कि नहीं उनको मत बुलाई है को अब उस्दमी की एक और दो अच्छी बाते बताता हूं कौम बनेगा करवरपती यह तो फैसा कमाने के लिए प्रोग्राइम होता है और पैसा देने के लिए भी लेकिन ये प्रोग्राइम देखते देखते बिस्टर अमिता बच्चन इनसान के नाते कितना बड़ा है इसका तरह से आप देखिए कभी अगर चालू है मुझे मालूम ने मैं तो देखता नहीं टीवी काम जरूर करता हूं पैसा कमाने के लिए कि देखता नहीं मैं यह जो बच्चन साहथ की जो कौन बनेगा करोड़ पती है वह आप देखिए वहां उनका बात करने का तरीका सलीका जो सामने हिट होट सिट पे बैठ हैं उन से बात करने का खास करके औरतों के साथ बात करने का उनका जो सलीका है आप उसको देखिए वह कितने सीखे हैं सब को मालूम है यह स्ट डिगरी होलडर बट इंसान के नाते विट रिगार्स तो बीग एई यूमन बीग आई यूमन कुछिछगत वरब्ड़ मैं यस च्रिफ एबड़न कुछिए क्यरत बैवन पट्री आमिता बट्चण कस्तिश नहीं खैंडा कि आई यह म pourra हैं लें उस्टूडिख़ों इंगाष्ङ नहीं अन्यू घषैंट नहीं लिट इस नॉट प्रकावड बॉलीवड माच बिगाज जनरली ऐसा हो दर मुझे भी मालूम और वह सही बोला है यह अपने बच्चों ने भी कि जितनी ज्यादा बाचीत होती रहती है जितनी बहस ज्यादा होती है बॉलीवड और क्रिकेट और बाकी चीजों के बारे में उस से ज्यादा है चिंतन बहस होनी चाहिए आज का जो हमारा मुल्क है उसके बारे बहुत जरूरी है और इसी की मुझे उमीद है आप सभी बच्चों से एक जमाना यह भी रहा के हम जैसे लोग यह कहा करते देखिए अरे हमारे वक्त तो ऐसा था हमारे वक्त वैसा था आज कि क्या पीडिये मैं नहीं कर आओंगा बकाज आगा यह थारो थारोव थारोव थारोग डिद नियू न्य यह जन जनरेशन ऑफिंड इन्टिया अर प्लेट कॉम्लें देखिए अगल हमारे मॉल्क को कोई सुधार सच हाफे तो था उनली यू भडीदेर दो उस निंजन लोग इतने सालों में जो कुछ भी किया है उसको भूल जाओं अभी अभी हम सभी ने ये देखा है कि ऐसा आदमी आया है जो पर्लेमेंट में अंदर जाने से पहले वहां नीचे जुक कर सलाम करता है नमस्कार करता है उसे मंदीर कहता है हम सभी को वो देखना है हम सभी को मतलब अभी हम तो चले गए आदे पौना हम गए अभी हमारी अभी कितनी ज्यादा से ज्यादा और एक आठ ड़स साल हम जीएंगे लेकिन आप लोग आप लोग हमारी आशाएं है आप लोग हमारे सास है यह यह दो ओनली होप नाओ यह बच्चों ने अभी बहुत अच्छा भाशन दिया तीनों चारों लोगों ने बहुत अच्छा भाशन दिया आम वेरी मच इंप्रेस बेड़ एवरीवन विश्वनात कराण साब शित यह उनके बेटे राहुल साब कराण फैमिली यह इंसिट्यू इनके रिष्टे मेरे बहुत पुराने हैं लेकिन आज से और ज्यादा पक्के हो गया बिक विश्वनात कर दोड़ीविव थे इंवाइट पी इंटराइट बिद यंग और फुल अदिविव निजड़ें जडरेशन अवाइक रच्छा करें क्या अधो है मेरे जएश का हर बच्छा उस इस भी बच्चे से कमने जो अमेरिका मी बढ़ता हैं अमेरिका में बॉन हुआ है अमेरिकन है इंग्लिश है चाइनीज है किसी से मेरा मेरे देश का बच्चा किसे से कम नहीं है अभी क्वेश्चन और आंसर शुरू करते हैं उससे पहले मतलब यह सूचना आईए जिसकी इज़त करना मेरा फर्ज है मैं आप सभी से एक सिर्फ मैं ही सवाल पूछता हूँ मैं आईए फ्रेंड आईए आईए रही वाल रेडी तुस्ट अर एनवी लाइक पाकिस्तान पता नहीं लोग क्यों हमारे देश में भाशन करते पडोसी पडोसी बोलते पाकिस्तान आई से पाकिस्तान अगर पाकिस्तान ने हमला किया तो आर यू इच और एवरीबड़ी ओफ यू रेडी तु फाइट बैक आर यू देन फर बाइट यू है वाव सम्मिलिटरी ट्रेनिंग चोटी सी बात बताता हूं मैं ऐसे घूम रहा था मौरिशस के सॉरी इसराइल के कुछ बच्चे मिले मुझे मैंने कहा क्या आप कहां से बोले इसराइल से मैंने कहा आपके माता-पिता ने अच्छा यू कैन अफोर्ड टू स्पेंड दे इमिजिटली सेड पाच्छे बच् हमारे यहां स्कूल की जो आखरी इंतगा एंग्जामिनेशन है वो देने के अबाद हमको नेसेसरीली दो साल हमारी जिन्दगी के मिल्टरी के लिए देने पड़ते हैं अगर हमने नहीं दिये तो हमको रेशनी कारड नहीं गैस नहीं घर नहीं नौकरी नहीं कुछ नहीं उस दो साल में हमने जो पैसे कमाए वो लेके हम आये हैं वित अप्लीट परमिशन अपर परेंशन अपरेंशन अपरेंशन मेरी सास you have to bring that practice which was existing when I was young like you I was doing college everyone has to have that physical power and the knowledge I am a sourdka sahab और बाबा से अंबेड कर साब अगर एक जमाने में उस दमाने में एक होते तो आज का पुलिटिकल पिक्चर कुछ अलग होता मैं इस देश पे क्यार करने वाले हर कुद को हिंदू कहलाने वाला मुसिलिम कहना में लेवाला सिक कहना हर एक की मैं इज़त करता हूं लेकिन इस देश की तरफ गलत नजर से देखने वाला चाहे फिर वो हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो किसाही हो कोई भी हो यह मेरा दुश्मन है यह आपको दुश्मन है पिर से मैं शुक्र गजारू सभी लोगों का कोई एक सवाल मैं पूछूंगा नहीं जंदरन से क्योंकि इधर जल्दी करनी है एक सवाल से पूछिये जी सवाल हम लेंगे विक्रम गोखले जी बहुत बहुत शुक्रिया अधा यह जैहिन सवाल हम लेंगे और हमारे साथ अलग-अलग पोडियम पर लोग मौजूद हैं जो सवाल पूछना चाहते हैं सवाल छोटा पूछिये जवाब भी छोटा ताकि जादा सवाल ले सके हमारे साथ सुशांत कुमार प्रधान भुवनेश्वर से आते हैं पोडियम नंबर वन से लेट हैं साइट पोडियम नंबर वन अपना सवाल पूछिये विक्रम साथे जी से अब डियर्ण है जाय टॉडेंद इस लेड़ा है तो एपडियम नंबर विक्ता शजवर से लड़र वडियर प्रेंवर दिट्रीज्वर टारी से लिए देरियन एलेक्पल़् आचीह तकार करते हैंडीय। खीज बीडिशिशिश कम थाज़ जबेशिशिशी च्टूला ट्रिश लेज झार कि अवर्टम्टी का शज्वाट्पूल इजूच्ट ये आपट सर्फ जो इवन बीज अपार प्रट्ट उनुरूंची कि स्कुर्ट सब्सक्राव जात पेस पूर्सब्सब्स घूर इजिए I do believe that unless you have leadership skills and ability to communicate your thoughts, you will not become a politician, you will not become a good sportsman or any other walks of life. So I agree with you that leadership skills is something at a module level should be taught in the education level in this country. सके मेरा अनुरोद रहेगा हमारे दोनों विश्षिश मेहमानों से, तो पोडियम नमबर चार से के इलाकिया चन्नाई से आते हैं, पुच्छ ये. Good evening sir, my question is why political parties uses the popularity of actor, actress during the election campaigns and why the actor, actress are apt to join political parties. Vikram Gokhale ji, आप जवाब देना चार्टाराइ. आरे दो विक्रम कड़े हैं, तो कौंसे विक्रम कुवाब देना चार्टाराइ? Vikram Gokhale ji, आप जवाब देना चार्टाराइ. Thank you, thank you very much. देखिए अभी जैसे इससे पहले किसे ने बता है वो गोपी काने शाहिद या और किसे ने बता है कि एक अब तो असर्टन लिमिट थे अक्टर्स और पीपल वार इन लाइम लाइट दे गो ओन इंफ्लिएंसिंग दे पबलिक इन जनरल तो इसका फाइदा उठाने के लिए पॉलिटिकल लीडर्स इनको आगे लाते हैं अब जो आक्टर्स यहां आते हैं उनके लिए उनको उस पॉलिटिकल पार्टी के बारे में उनके फॉलिटिकल थार्स के बारे में उनके बिहेवियर के बारे में कुछ मालूम नहीं होता है ब नहीं मैंने बिकॉस आई बिलीव कि यह शायद कुछ अच्छा कर देखें दिखाएंगे और यह अभी इसी वक्त हुआ और अगला सवाल कदम रुपाला का सतारा से पोडियम नंबर दो से आगला से विक्रम शाथे जी से सवाल पूछेंगी वोडियम नंबर टू लेफ्ट हैंड साइड नमस्कार जरूर मुझे ऐसा लगता है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप में से कोई जो स्क्रिप्ट राइटर आएगा वो जरूर कुछ अच्छी पोलिटिकल स्टोरी हम लोगों को बताएगा इंपोर्टन चीज इसमें यह है कि पॉलिटिशन को अच्छे काम करने चाहिए ताकि अच्छी स्क्रिप्टे निकलेंगी अच्छी स्क्रिप्टे अब ही आएगी और अग्ला सवाल पोडियम नंबर थी से रंगराव चवान पोडियम नंबर थी से जो कि विधर्ब से आते हैं अपना सवाल उचेंगे गोखले जी से पोडियम नंबर थी राइट एंसाइड रंगराव चवान कहां है आप जी पुछिए विधर बासे पुसत से आता हूँ मेरा सवाल आपसे यह है कि आज भारत की राजनीती में घराने शाई सबसे ज़्यादा तेज चल रही है इसलिए हम जैसे आम आम आदमी का क्या होगा हाँ बहुत अच्छा सवाल है बहुत मुश्किल भी है जवाब देने के लिए लेकिन जैसा अभी अभी हमने सभी ने सुना कि पॉलिटिक्स में अपने अगली जो जनरेशन है उन्हें क्यों लाया जाता है तो उसका जाहिर है जो रीजन जो है सब को मालूम है कि तो यूज इस दपावर खुद के अच्छे के लिए यह होता रहा है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन इस पर मैं ज्यादा इसलिए बात नहीं करूंगा कि हमारी कम्यूनिटी में हमारी बिरादरी में जिनको कुछ नहीं आता है उनको भी एक्टर एक्टर्स बना दिया जाता है हमारी बिरादरी में एक समाना रहा चाह के आक्टर अपने बाद अपने बच्चे को या बच्ची को लांच करता है हैं ऐसे समाज के लिए इसके करो और और वो लोगग आये आप दोनों का इन सवालों की जवाब देने के लिए विक्रम गोकले जी विक्रम साथे जी धन्यवाद आपका और अब वक्त है बंदू रेजिल्यूशन का आज के प्रस्ताव का इस सट्र के प्रस्ताव का और हमें आपके बोटों का इंतजार रहेगा मैं अनुरोद करूंग कि हमारे सायोगी से कि ये प्रस्ताव आपको पढ़ कर सुनाएं कि पाच्वी भारतिय चात्र संसद में एकत्रित हुए हम सभी चात्रनेता भारत के सभी राजनितिक दलों से यहां आवान करते हैं कि वे ऐसी नवनवी नीतियों को धारन करें जिससे कि अधिक से अधिक सभी आवसान कि रप्ति हूजुटने यह दूने का ऊशर प्रापत हु। य। इस चुणे नीदेश शांसद हॹू। यह झाल य। ऑर्पली य। ऐसान कि य। य। एथ य। अब시सival है η न। इनिय अधिक टॉम ओप्रिव लूव Post this resolution, SMS BCS5, PACE N. And send your SMS to 92 12 14 8888. परस्तायोum के समर्थन में, type PGA BCS5, PACE Y. परस्तायोum के विरोध में, type PGA BCS5, PACE N. and send your SMS on 921214 8888 दोस्तो ये आज के दिन का आखरी रसलूशन है बडी संख्या में वोट कीजिए बहुत ही बड़ी सेशन रहा and if you want to add something more you can always visit the social media booths which are present in this पंडाल on both the ends you can Facebook your views you can tweet your views Mr. Vikram Sathe is very active on Twitter his Twitter handle is Vikram Sathe you can tweet to him as well you can include hashtag 5th BCS with a numerical 5 we have just 50 more seconds remaining for the last resolution of this 5th Bharatiya Chhatra Sunset बड़ी संख्या में वोट कीजिए और हमें बताईए अपनी राः और आगे की राए और जिससे आज के इस प्रस्ताव पर एक मत बन सके जो की मत भारती चातर संसर का मत होगा जिस पर आप की मोहर लगेगी और बस कुछी सेकंड शेश हैं आपके पास जल्दी से वोट करिए अजी अपके पास्राः ह। और 20 शेरिम रड़ कर्णेकट आपड ह। 6, 5, 4, 3, 2, 1 and the results are out 91.94% of this room watch it pass give yourself a big hand भारत मता की भारत मता की और हम आपको बताना जाएंगे कि आरे चानक क्या जिसका आप इंटजार कर रहे हैं सुभा से ही वो कुछी पलों में यहां पर प्रसुत किया जाएगा श्री मनोज जोशी जी द्वारा वेल नोन एक्टर डिरेक्टर आरे चानक क्या आप सभी का यहां आने के लिए धन्यवाद आज का यह सत्र हम यहीं खत्म करते हैं लेकिन जाने से पहले जाने से पहले हम सब अपने स्थानों पर खड़े होंगे और राष्ट्रगान के लिए जन गन मन जन गन मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता पंजाव सिंदु गुजरात मराठा जाविड उत्कल बंग दिंदलिमाचल यमुनागंग उत्छल जल धितरंग तवशुब नामे जागे तवशुब आशिशमागे गाहे तवजय गाथा जन गन मंगल जायक जय है भारत भाग्य विधाता जय है जय है जय है जय है जय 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 है जय कि खाथ जय है जय है अचाप्टे शब्स्ट्ट्रेंट्ट्र जिटने आया है प्रीज बैठें ये दस मिनट में आर्य चानक के पे एक जो नाटक है जो प्रसिद्ध दिगदर्शक और एक्टर जो मनोजोश ये वो प्रसिद्ध करने जा रहे है बहूती पार्फुल ऐस से नाटक है और यह आदे घंटे का होगा दस मिनट में शुरू हो जाएगा उनको सेट अजस्ट करने के लिए जो इतना टाइम लगेगा दस पंदर मिनट बस आट साल तो कोई किसी को जाने के जुरूत नहीं यहीं बैठे रही है